हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका अपने प्यारे channel learn and fun commerce पर। लास्ट दो लेक्चर से हम लोगों ने रिलेशंस को पूरा खत्म कर दिया, मतलब आपका और हमारा relation तो भैया और मजबूत होता जा रहा है, लेकिन हमने 11th class का जो relation टॉपिक है वो हमने फिनिश किया। आज हम जानेंगे कि Functions क्या होते हैं। आज पूरे लेक्चर के अंदर मैं आपका फंक्शन पूरा खत्म कर दूंगा। फंक्शन क्या होता है, कौन सा relation फंक्शन होता है या नहीं होता, उसके बाद टाइप्स ऑफ Functions के बारे में बात करेंगे with their domain, range and graph, very important concept for 12th point of view also. उसके बाद जानेंगे कि पेपर में क्वेश्चन किस प्रकार आएगा और आपको जवाब किस प्रकार देना है और उसको क्रैक कैसे करना है। तो in short one shot solution है आज आपके सामने Functions का, यानी हर चीज फंक्शन के बारे में जो पॉसिबल है वो आज आपको इस लेक्चर में दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस लेक्चर के अंदर सबसे पहला सवाल हमारे दिमाग में आता है कि भैया ये फंक्शन होते क्या है, what is a function. देखो अभी तक हम लोगों ने relation के बारे में पढ़ाई पढ़ ली है, तो अगर relation को मद्देनजर रखते हुए बात करें, देखो लेमैन भाषा ना, हमें डेफिनेशन नहीं लिखनी एग्जाम में, आपकी और मेरी बीच की बातें हैं। वो क्या है, कह रहे अब फंक्शन जो होगा, फंक्शन जो होगा, a relation is said to be a function, a relation is said to be a function if its domain doesn't repeats. अगर उसकी डोमेन रिपीट नहीं करेगी, उस relation को आप फंक्शन बोलोगे। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल एक relation दिया हुआ है 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7। तो ये क्या है, it is a function because इसकी जो डोमेन है वो रिपीट नहीं हुई, इट इज अ फंक्शन। ठीक है बच्चों, तो ये क्या है, एक हमारा फंक्शन है। बट, बट अगर मैं एक आर लेता हूं, लेट से 1 2, ठीक है जी, 1 3 1 4 2 4 2 6, लेट से 2 8, तो ये जो चीजें हैं यहां पे देखो डोमेन क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है, मतलब एक बारी भी गलती से कर जाएगा रिपीट, तो वो फंक्शन नहीं है, it is not a function, it is not a function. तो जो ये मैंने आपको बात बताई, ये बात बताई मद्देनजर रखते हुए relation को, मतलब अगर आपके सामने एक relation की रोस्टर फॉर्म है तो आप देखकर बता सकते हो हाँ भाई ये फंक्शन है और ये फंक्शन नहीं है। अगर डोमेन रिपीट कर रही है तो वो फंक्शन नहीं है, अगर डोमेन रिपीट नहीं कर रही तो वो फंक्शन है।
अब बात करते हैं थोड़े से मैच्योर लेवल की। ये तो बहुत सिंपल है ना, ये गिवन होगा तो आप ताड़ के देखकर बता दोगे कि हाँ भाई ये फंक्शन है या ये फंक्शन नहीं है। लेकिन व्हाट इफ जब आपको फंक्शन किसी और प्रकार से दिया होगा, तो मेरे हिसाब से from my point of view function जो है वो एक मशीन की तरह है। फंक्शन इज अ मशीन। आप बोलोगे sir function is a machine. देखो भैया मशीन कैसे काम करती है, कोई भी आप मशीनरी देख लो, वो थ्री इडियट वाला जिप ऊपर नीचे वाला भी आप सोच सकते हो। तो every machine works on input and output mechanism, यानी एक इनपुट होगा तो आउटपुट होगा। जैसे एक बल्ब जलता है तो इलेक्ट्रिसिटी इनपुट हो गया, आउटपुट रोशनी और हीट हो गई, ठीक है जी। एक फैन है, इनपुट इलेक्ट्रिसिटी हो गई, आउटपुट हवा हो गई, समझ रहे हो। एक, एक, अ, प्रेशर कुकर की बात हो गई, नीचे हीट हो गई, आउटपुट हो गया भैया खाना बना कर दे रहा है, प्रेशर क्रिएट कर रहा है, ठीक है जी। तो फंक्शन इज अ मशीन, यानी it works on, it also works on input and output mechanism. Output mechanism में काम करता है। यानी आप लोगों ने बचपन में सुना होगा, ऐसे पॉलिनोमियल्स चैप्टर में तो बहुत ज्यादा सुना है, f x is equals to x square minus five. फिर आप यहां पर वन डालते थे बच्चों, वन डालते थे तो you will get minus four. आप यहां पर टू डालते थे तो you will get minus one. आप यहां पर शून्य डालते थे तो you will get minus five. तो एक्चुअल में है क्या, one two zero are inputs, here, here one two zero etcetera are inputs. ये क्या है, इनपुट्स हैं, और जो इन इनपुट्स को डालने के बाद आपको मिल रहा है वो आपके आउटपुट है। तो minus four, minus five, minus one, so on are outputs. ये क्या है बच्चों हमारे आउटपुट्स। इन शॉर्ट हमारे Maths की भाषा में इसको हम डोमेन कहते हैं और इसको हम रेंज कहते हैं। Input is domain and after putting input you will get output, that output is known as range. Got it? अब इनको और इनको मिला दिया जाए तो यहां पर इनपुट रिपीट नहीं होना चाहिए। मतलब मान लो एक फंक्शन है, देखो मैं बड़ी बहकी बहकी बातें करूंगा आज, f x is equals to x square है। अब एफ एक्स के अंदर अगर मैं आज सोमवार को वन डाल रहा हूं, आज सोमवार नहीं है वैसे तो आज शुक्रवार है, आज शुक्रवार को अगर मैं वन डाल रहा हूं तो आई विल गेट वन। क्या ऐसा पॉसिबल है कि मैं अगर मंगलवार को या शनिवार को वन डालूंगा तो मुझे कुछ और मिल जाए, कु-, कुछ मुझे और मिल जाए? ऐसा पॉसिबल है? इस फंक्शन की बात करो, आंसर इज नो।
तो अगर कभी ऐसा पॉसिबल हो जाए कि आप एक वैल्यू डाल रहे हो तो एक आंसर आ रहा है, सेम वैल्यू डालने पर कुछ और भी आंसर आ रहा है, अगर ऐसा है तो भैया वो चीज फंक्शन नहीं है। मतलब आपके लिए एक मूल मंत्र बता देता हूं, अगर आपने एक सेम वैल्यू डाल के दो अलग-अलग आंसर निकाल दिए तो it is not a function, लेकिन दो अलग-अलग वैल्यू निकाल के सेम आंसर निकाल दिया, इट इज अ फंक्शन। मतलब अगर मैं यहां पे वन डाल रहा हूं तो वन आ रहा है, माइनस वन डालने पर भी क्या आएगा, वन। तो दो अलग-अलग वैल्यू पर सेम आंसर अगर आ रहा है तो वो तो फंक्शन है, डोमेन रिपीट नहीं हुआ, रेंज रिपीट हो रही है। लेकिन अगर आप एक सेम वैल्यू पर, एक सेम वैल्यू पर दो अलग-अलग आंसर ले आते हो, सर ऐसे कैसे होगा? अरे बहुत जगह होगा, ट्वेल्थ में तो भरा पड़ा है। अगर ऐसा है तो वो फंक्शन ही नहीं है, वो relation हो सकता है। जैसे देखो ना, मैंने कभी वन पुट किया होगा तो मुझे टू मिला होगा, और मैंने फिर वन पुट किया होगा तो मुझे थ्री मिला होगा। अगर ऐसा कोई रिश्ता है तो वो रिश्ता तो है, वो फंक्शन नहीं है। क्लियर हो गया? तो ये तो हो गया हमारा प्रैक्टिकल नॉलेज कि भैया ये फंक्शन है या ये फंक्शन नहीं है। अगर आपको रोस्टर फॉर्म की फॉर्म में दिया होगा तो आप ताड़ के बता सकते हो कि हाँ भाई ये फंक्शन है या नहीं है। और अगर आपको इस फॉर्म में दिया होगा तो भी आप बता सकते हो कि अगर डोमेन रिपीट कर रही है, एक सिम, एक सिंगल इनपुट पे दो अलग-अलग आउटपुट्स मिल रहे हैं, तो वो relation तो बन होगा, वो, वो relation तो होगा, लेकिन वो फंक्शन नहीं होगा मेरे बच्चों। गॉट इट? क्लियर है? सॉर्टेड है? चले आगे आओ। ठीक है जी, तो ये तो हो गया हमारा introduction of function. I hope crack हो गया होगा। बचपन में बहुत जगह ऐसा किया है, आप, आपने बहुत सारे काम ऐसा किया हुआ है। फंक्शन एफ एक्स दिया हुआ है, एफ वन निकाल लो, एफ जीरो निकाल लो, एफ टू निकाल लो। तो अपने अगर आप टू पॉइंट थ्री एक्सरसाइज खोलोगे तो आपको ऐसे बहुत से क्वेश्चन मिल जाएंगे, उनको आप क्रैक कर लेना। बचपन वाला काम है। हमारा काम है आज मेन काम, जो बुनियाद है फंक्शन की। मतलब समझ लो, मैंने आपको बताया था relation फंक्शन इस साल है बाहुबली द बिगिनिंग, अगले साल आएगा ट्वेल्थ में बाहुबली द कंक्लूजन। तो यानी यहां पर अगर आप कमजोर रह गए, ये वाली मूवी ढंग से नहीं देखी, तो वो समझ नहीं आएगी कि कौन है कटप्पा, कौन है बाहुबली, कौन है देवसेना। तो यहां पर भी यही पंगा है, अगर फंक्शन आपको स्ट्रॉन्ग करना है अगले साल का, तो इस साल, और वैसे भी भाई ये जो फंक्शन है ना, ये सिर्फ relation फंक्शन से सीमित नहीं है, इस साल भी कई जगह लगेगा और अगले साल भी भरा पड़ा है। एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन में लगेगा, आपका एओडी के अंदर लगेगा। तो फंक्शन में ग्रिप बनानी है आपको, ठीक है ना, कि फंक्शन होते कितने टाइप के हैं। देखो अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ फंक्शन। वैसे ये कहना गलत होगा कि ये टाइप्स ऑफ फंक्शंस हैं, दिस, ये एग्जाम्पल्स ऑफ फंक्शन है। टाइप्स ऑफ फंक्शन तो बच्चा ट्वेल्थ में सीखता है, लेकिन हमारी किताबों में टाइप्स ऑफ फंक्शन लिखा है तो बच्चे कहते हैं ये लो टॉपिक नहीं पढ़ाया। तो मैं बता देता हूँ, ये एग्जाम्पल ऑफ फंक्शंस होते हैं, फंक्शन के कई ज़्यादा प्रजातियां हैं। तो जैसे पहला आता है कांस्टेंट फंक्शन। देखो अब आने वाले आठ या नौ फंक्शंस के अंदर हम लोगों ने क्या सीखना है? पहला डेफिनेशन ऑफ फंक्शन, दूसरा उसका डोमेन, तीसरा उसकी रेंज और चौथा उसका ग्राफ। ये चार चीजें आपने हर एक फंक्शन में समझनी है। तो पहला आता है मेरे प्यारे बच्चों कि constant function. Constant function f x is equals to constant, यानी सी हो गया। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पर f x is equals to five हो गया, for example f x is equals to minus two हो गया, एटसेट्रा। और आपको एक पते की बात बता दूं, इसको हमेशा के लिए याद रखेंगे, पूरे चैप्टर में, हर जगह, पूरे जीवन में एफ एक्स और वाई में कोई फर्क नहीं है। F x is equals to function है या y is equals to function है, एक ही बात है, ठीक है ना। तो इसको y is equals to five he treat करो और ये y is equals to minus two. तो this is known as constant function. Constant function को कांस्टेंट फंक्शन इसलिए कहा जाता है कि अगर आप एक वैल्यू डालो तो हमेशा आंसर सेम आए। अगर मैं फंक्शन के अंदर वन डालूंगा तो भी फाइव आएगा, टू डालूंगा तो भी फाइव आएगा, सौ डालूंगा तो भी फाइव आएगा। इसके अंदर कुछ भी डाल लो आंसर माइनस टू आएगा। तो ऐसे फंक्शंस को कहा जाता है कांस्टेंट फंक्शन, रिजिड फंक्शन, ठीक है जी, ओके। चलो, तो इनकी डोमेन क्या होती है और इनकी रेंज क्या होती है, याद नहीं करनी, समझनी है। डोमेन, डोमेन का मतलब होता है जो आप डाल सकते हो, which we can put in place of x. तो हमको कौन रोक रहा है? देखो पहली बात तो ये सारे के सारे फंक्शंस जो होते हैं ना बच्चों, वो रियल फंक्शंस होते हैं। यानी आपको जो अपनी डोमेन और रेंज सोचनी है वो रियल टू रियल सोचनी है। वो आपको सोचनी है बच्चों रियल टू रियल, यानी डोमेन भी रियल से निकालनी है और रेंज भी रियल से निकालनी है। तो डोमेन आप कुछ भी पुट कर सकते हो, इस फंक्शन में आप कुछ भी पुट कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहां बनती है? अंडर रूट के अंदर नेगेटिव आ जाएगा तो दिक्कत बनती है, डिनोमिनेटर में जीरो आ जाएगा तो दिक्कत बनती है। तो ये दो रिस्ट्रिक्शन है, यहां तो ना अंडर रूट है ना डिनोमिनेटर है। तो हमारा जो डोमेन आएगा बच्चों वो आएगा माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट, आप कुछ भी पुट कर लो, यानी एनी रियल नंबर। और जो आपको रेंज मिलेगा, अरे अभी तो बताया, कुछ भी पुट कर लोगे रेंज आपको क्या मिलेगा, वो पर्टिकुलर कांस्टेंट जो क्वेश्चन में दिया होगा, यानी रेंज इज कांस्टेंट, वो सेम रहेगी। तो टू पुट कर लो फाइव मिलेगा, थ्री पुट कर लो फाइव मिलेगा, फोर पुट कर लो फाइव मिलेगा, रूट थ्री पुट कर लो फाइव मिलेगा, पाई पुट कर लो फाइव मिलेगा, जीरो पुट कर लो फाइव मिलेगा। तो कुछ भी पुट करने पर मिलेगा आपको वही कांस्टेंट। इसलिए इस फंक्शन का नाम है कांस्टेंट फंक्शन। बात की जाए बच्चों इसके ग्राफ की, तो कांस्टेंट फंक्शन तो आपको पता ही है, y is equals to anything, y is equals to anything, मान लो दिस इज c, तो वो पास हो जाएगा यहां से, तो this is f x is equals to constant. Graph की जो शेप है is parallel to x axis always. Constant function हमेशा पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है। तो कोई पूछे, वन मार्कर एमसीक्यू बहुत आता है कि what is the shape of graph of, uh, constant function, तो टिक कर देना किसके ऊपर, parallel to x axis, always, got it. चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, एक्स एक्सिस के तो बच्चों वो पैरेलल रहेगा। चलें आगे, बहुत ही बेहतरीन, आगे बढ़ेंगे। आइडेंटिटी फंक्शन, आइडेंटिटी मतलब जुड़वा, आइडेंटिटी मतलब जुड़वा, ठीक है जी। अब जुड़वा मतलब आइडेंटिटी यानी आइडेंटिकल, यानी जो x है वही एफ एक्स है। तो फंक्शन की जो डेफिनेशन है, this is definition, f x is equals to x, जो x है वही एफ एक्स है। ऐसे फंक्शंस को कहा जाता है आइडेंटिटी या आइडेंटिकल फंक्शंस। बहुत ही सिंपल है। अब इसमें जो डोमेन है, जब भी आप डोमेन सोचो तो देखना दो रूल्स वायलेट नहीं होने चाहिए, अंडर रूट के अंदर नेगेटिव और डिनोमिनेटर में जीरो। ना यहां पे रूट है ना यहां पे अंडर रूट है। जब भी ऐसा हो तो आंख बंद करके माइनस इन्फानाइट टू इन्फानाइट लिख देंगे। तो डोमेन आ गई बच्चों माइनस इन्फानाइट टू इन्फानाइट। और अभी बताया जो x है वही एफ एक्स है, तो हमारा रेंज भी आ गई माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट। क्लियर है बच्चों, डन है। तो यहां पर आ गया हमारा माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट। अभी ये ना मैं सारी की सारी चीजें क्वेश्चंस में अप्लाई करूंगा, तो आपको चौकन्ना रहना है कि भैया ये कैसे आ रहा है, ठीक है जी। आइडेंटिटी फंक्शन, आइडेंटिटी फंक्शन में जो x है वही एफ एक्स है। अब आप इसका चाहो तो y is equals to x का आप वो बॉक्स बना सकते हो बच्चों, सबने बना रखा है बचपन में। जीरो पर जीरो, वन पे वन, टू पे टू, माइनस वन पे माइनस वन, माइनस टू पे माइनस टू, माइनस थ्री पे माइनस थ्री। तो जो ये लाइन जाएगी वो कैसे जाएगी बेटा, ऐसे जाएगी, पासिंग थ्रू ओरिजिन। तो f x is equals to x passing through origin जाएगी, ठीक है जी, पासिंग थ्रू ओरिजिन और in first and third quadrant, ठीक है जी, ऐसे जाती है। ये होता है बेटा हमारा कौन सा फंक्शन, आइडेंटिटी फंक्शन। क्लियर है। इसके बाद बात करेंगे तो लीनियर फंक्शन, सबका चहेता बचपन वाला क्वेश्चन, ए एक्स प्लस बी। अब इस फंक्शन का जो डमी फंक्शन है वो याद रखना है। अब लीनियर फंक्शन के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि f x is equals to a x plus b है, ठीक है जी, तो इसको याद रखना है, f x is equals to a x plus b, got it. चलो, तो ये हो गया लीनियर फंक्शन। अगर मैं यहां पर डोमेन की बात करूं, फिर स्टिल यहां पर कोई रूट नहीं है और कोई यहां पर डिनोमिनेटर नहीं है, तो कुछ वॉयलेट नहीं होगा, तो माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट। अब चलो नाइन्थ स्टैंडर्ड पर, linear equation in two variables. We all know that a linear equation in two variable, linear equation in two variables have Have infinite many solutions. पता है ना आप लोगों को, इनके इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस होते हैं and all are unique in nature. Unique मतलब अगर मैं वन पुट करूंगा तो मान लो अगर फाइव आता है तो कुछ और पुट करने पर फाइव नहीं आएगा, ये बात हमें पता है। वन पुट करने पर फाइव आएगा, फाइव पुट करने पे वन आएगा। याद है ना, आप लोगों ने x plus y is equals to five किया, तो अगर मैं x zero put करता हूं तो I will get five, अगर y zero put करता हूं I will get five. अगर मैं x zero put कर रहा हूं तो फाइव मिलेगा, y five put कर रहा हूं तो x zero मिलेगा। ये यूनिक सॉल्यूशन है, x zero put करने पे हमेशा फाइव ही मिलेगा, कुछ और नहीं मिल सकता। तो रेंज क्या आ गई, कुछ भी आ सकती है, माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट, जैसा डालोगे वैसा वैसा मिलता रहेगा। बात समझ में आ गई, माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट। अच्छा, अब जो लीनियर फंक्शन होता है वो तो पहचाना ही जाता है अपने स्ट्रेट लाइन कर्व से, ठीक है जी। तो इसका जो ग्राफ होता है वो कैसे भी जा सकता है, जरूरी नहीं है ऐसा ही जाएगा, लेकिन जो इसकी शेप होती है वो क्या होती है बच्चों, स्ट्रेट लाइन, ठीक है जी। These are सब common sense based questions, functions है, ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना। हाँ, लेकिन ऐसे फंक्शन एग्जिस्ट करते हैं, आपको पता ही है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, लीनियर फंक्शन के बारे में आपने बचपन से पढ़ाई कर रखी है, ठीक है जी। इसके तो सबसे ज्यादा ग्राफ आप लोगों ने बनाए हैं। चलिए आगे चलते हैं क्वाड्रेटिक फंक्शन। अब क्वाड्रेटिक फंक्शन का जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है देखा जाए वो होता है a x square plus b x plus c, ठीक है जी। लेकिन हमारे इस केस के अंदर सिर्फ एक ही फंक्शन दिया हुआ वो है एक्स स्क्वायर। वो कह रहे हैं इसी का ही डोमेन बताना है, इसी का ही रेंज बताना है और इसी का ही ग्राफ बनाना है, इतने बड़े बड़े चीजों का नहीं बनाना, ठीक है जी। तो f x is equals to x square की बात की जाए तो अगर आप इसका डोमेन देखो तो कोई लॉ ब्रेक नहीं हो रहा, कुछ भी डाल सकते हो। लेकिन अगर आप इसके रेंज की बात करोगे बेटा, अगर आप इसके रेंज की बात करोगे तो कॉमन सेंस की बात लग जाएगी। अब आप x के अंदर कुछ भी पुट कर लो, you will get a positive answer, हाँ या ना। आप नेगेटिव डालोगे तो भी पॉजिटिव मिलेगा, जीरो डालोगे जीरो मिलेगा, पॉजिटिव डालोगे तो पॉजिटिव मिलेगा। तो जो इसकी रेंज होगी वो जीरो से इन्फानाइट होगी। अब यहां पर चीजें बदलनी चालू हो जाएंगी, ठीक है जी। तो जो हमारी रेंज है वो है जीरो से लेकर इंफिनिटी तक। Got it? चलें, अब डोमेन आप कुछ भी डाल सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, क्योंकि डिनोमिनेटर में जीरो नहीं बन रहा, रूट में नेगेटिव नहीं बन रहा। लेकिन जो रेंज है वो क्या रहेगी, जीरो से लेकर इन्फानाइट। मैं आपको फिर बता दूं, डोमेन होती है एक्स की वैल्यू, रेंज होती है हमारी किसकी वैल्यू, एफ एक्स यानी वाई की वैल्यू। अब जो इनके ग्राफ की शेप होती है वो तो आप लोगों ने पहले ही पढ़ रखा है, पैराबोलिक शेप होती है। क्या होती है बच्चों, पैराबोलिक शेप। पैराबोलिक बोल लो, पैराबोलिक बोल लो, प्रोनाउंसिएशन है अपनी अपनी, ठीक है जी। अब इसकी जो शेप आती है f x is equals to x square की, वो आती है बेटा यू शेप्ड। वो क्या आती है, यू शेप्ड, ठीक है जी। अब सबको पता है। पेपर में अगर क्वेश्चन आता है कि भैया draw the graph of f x is equals to x square, तो मेरी एडवाइस ये है कि एक बॉक्स बनाएंगे हम, Linear equation in two variables का बॉक्स जब हम बनाते थे बच्चों तो वहां पर तीन वैल्यूज टीचर्स कहती थी, तीन ले लो या दो ले लो, ठीक है जी। यहां पर मैं आपको कहूंगा कि सात वैल्यूज लो। सिमेट्रिक बढ़िया बेहतरीन ग्राफ बनाना है तो कितनी वैल्यूज लेनी है आपको, सात वैल्यूज। पहला लेना है बच्चों आपको जीरो, जीरो पे मिलेगा आपको जीरो, वन पे मिलेगा आपको वन, टू पे मिलेगा आपको फोर, थ्री पे मिलेगा आपको नाइन। ऐसे ही माइनस वन पे मिलेगा आपको वन, माइनस टू पे मिलेगा फोर और माइनस थ्री पे मिलेगा आपको नाइन। ठीक है जी, बात समझ में आ गई। तो वन पे मिलेगा वन, टू पे मिलेगा फोर और थ्री पे मिलेगा नाइन। माइनस वन पे मिलेगा वन, टू पे मिलेगा फोर, थ्री पे मिलेगा नाइन। यू शेप्ड बन जाएगा। ग्राफ उठाना, पेंसिल स्केल उठाना, फ्री हैंड ज्वाइन करना, देखना कृष्ण जी का तिलक, यानी हैप्पी जन्माष्टमी सबको मेरी तरफ से, कृष्ण जी का तिलक बन जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही पैराबोलिक शेप होती है। ठीक है जी, तो f x is equals to x square होता है हमारा क्वाड्रेटिक फंक्शन। गॉट इट, समझ में आ गई बात। चलिए, तो अगर आपसे पूछता है एक्स स्क्वायर का ग्राफ, तो आपने ये सात वैल्यूज लेकर ग्राफ पर प्लॉट करेंगे। शेप पूछ सकता है आपसे, वो होती है पैराबोलिक शेप। डोमेन होती है कुछ भी पुट कर लो, range is always positive, zero मिल सकता है, तो इसलिए जीरो के आगे मैंने क्लोज ब्रैकेट लगाया है, तो जीरो या जीरो से बड़ा। ठीक है जी। इसी प्रकार अगला आता है बच्चों क्यूबिक पॉलिनोमियल। अगर देखा जाए क्यूबिक पॉलिनोमियल का जो हमारा बेसिक फॉर्म होता है बच्चों, वो होता है a x cube b x square plus c x plus d. लेकिन हमारे इस सिलेबस में आपको सिर्फ f x is equals to x cube का ही वर्णन किया गया है, इसी की ही आपको परिभाषा और प्रसंग सहित व्याख्या करनी है। ठीक है जी। तो इसका डोमेन आया बच्चों, हमारा डोमेन आया कुछ भी पुट कर सकते हो, और रेंज आया कुछ भी आ भी सकता है, क्योंकि यहां तो ऐसा है नहीं, यहां नेगेटिव डालोगे नेगेटिव मिलेगा, पॉजिटिव डालोगे तो पॉजिटिव मिलेगा, जीरो डालोगे तो जीरो मिलेगा, कुछ भी डालोगे कुछ भी मिलेगा। तो यहां पर जो इसकी डोमेन और रेंज होगी वो माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट हो सकती है। ठीक है जी। जो इसका ग्राफ होता है वो होता है inverted S shape, inverted S shape graph कैसे बनता है, इसके लिए भी अगर आपके पास समय हो, आपके प्रीशियस समय में से, तो I advice कि आप यहां पर सात वैल्यूज लेंगे। ठीक है जी, एक zero zero one one two eight three twenty seven, minus one minus one minus two minus eight minus three minus twenty seven. देख सकते हो पॉजिटिव पे पॉजिटिव मिल रहा है, नेगेटिव पर नेगेटिव मिल रहा है, तो ना ही यहां पर आएगा ना ही यहां पर आएगा, हाँ या ना, क्योंकि यहां पर होता है नेगेटिव पॉजिटिव, यहां होता है पॉजिटिव नेगेटिव। नेगेटिव पुट करने पे नेगेटिव मिल रहा है और पॉजिटिव पुट करने पे पॉजिटिव, तो ये इन्वर्टेड एस शेप यानी फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट लाई करेगा। लगभग जब आप सॉरी लगभग जब आप इसका ग्राफ बनाओगे बच्चों तो इस प्रकार से ये शेप आएगी।
इस प्रकार से आपकी शेप आएगी, inverted S shape. Got it, clear है? तो this is f x is equals to x cube. Done. Draw करेंगे तो मजा आएगा, नहीं करेंगे तो याद रखना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, ड्रॉ करेंगे तो याद रखने की जरूरत नहीं है, आपने खुद अपने हाथ से बना लिया। एडवाइजेबल है तो बना लो, मेरे हिसाब से तो बनाना चाहिए, क्वाड्रेटिक का भी और क्यूबिक का भी। पेपर में आए ना आए, हर चीज पेपर के लिए थोड़ा पढ़ रहे हो बच्चों। अब आते हैं तीन ऐसे फंक्शन जो कि बड़े महान फंक्शन है। पहला फंक्शन आता है मॉड्यूलस, एकदम नया, शायद कुछ बच्चों को पता मॉड्यूलस के बारे में ज्ञान हो। तो मॉड्यूलस फंक्शन होता है, इसकी डेफिनेशन है f x is equals to mod x. ये जो डंडे हैं, इस डंडे का नाम है मोड। अब मोड का पहले काम सुन लेते हैं। देखो, अगर, अगर मोड माइनस थ्री है तो वो थ्री आएगा, मोड फाइव है तो वो फाइव आएगा, जीरो है तो जीरो आएगा, माइनस वन पॉइंट सेवन है तो वन पॉइंट सेवन आएगा। इन शॉर्ट मॉड्यूलस का काम क्या होता है कि ये नेगेटिव चीज को पॉजिटिव कर देता है। ठीक है जी, हमें अपनी जिंदगी में कम से कम दो से लेकर दस बारी इस मॉड्यूलस फंक्शन के अंदर जाना चाहिए, क्योंकि जितनी नेगेटिविटी हम लोगों के अंदर है वो शायद किसी के अंदर नहीं है। ये बेचारे नंबर, नेगेटिव नंबर तो खामा का बदनाम है, सबसे ज्यादा नेगेटिव लोग तो हम लोग हैं। तो यहां पर मॉड्यूलस फंक्शन में एक बारी जाओ और बाहर आओगे तो आप पॉजिटिव होगे। क्या बात कह दी मैंने, ठीक है ना। तो मॉड्यूलस फंक्शन जो होगा बच्चों वो नेगेटिव नंबर को पॉजिटिव कर देता है और पॉजिटिव को पॉजिटिव ही रहने देता है। तो ऐसे फंक्शंस को कहते हैं हम मॉड्यूलस फंक्शन। क्या कहते हैं बच्चों? मॉड्यूलस फंक्शन। क्लियर है, डन है जी। तो मॉड्यूलस फंक्शन का जो डोमेन होगा, अभी देखो मैंने कोई कमी नहीं छोड़ी, आप कुछ भी पुट कर सकते हो, कुछ भी, मैंने कहा ना खुद भी जा सकते हो, इंसान भी जा सकता है, लेकिन जो रेंज होती है वो ऑलवेज पॉजिटिव मिलेगी, वो ऑलवेज पॉजिटिव मिलेगी। अच्छा देखो ये लेकिन खेलेगा आपके साथ। अगर कोई आपसे पूछे कि f x is equals to mod x, मैं इसकी बता रहा हूं आपको, तो इसकी जो डोमेन है वो माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट है, और जो इसकी रेंज है वो जीरो से इन्फानाइट यानी पॉजिटिव रहेगी। बाकी इसकी वैरायटी आएगी तो डोमेन और रेंज चेंज होती जाएगी, वो तो क्वाड्रेटिक की भी और वो क्यूबिक की भी है। अभी फिलहाल इस फंक्शन की बात कर रहे हैं कि क्या डाल सकते हैं और क्या मिलेगा। कुछ भी डाल सकते हैं, पॉजिटिव मिलेगा। तो ये आ गया जीरो से इन्फानाइट। जो इसका ग्राफ की शेप होती है वो बेटा वी शेप होती है, जो इसका ग्राफ शेप होता है वो वी शेप्ड होता है। ठीक है जी, इसको भी बनाया जा सकता है वही सात वैल्यूज से, बढ़िया ग्राफ बनेगा। आओ इसको तो बना ही लेते हैं, और बताओ, इसको तो मैं ड्रॉ ही कर देता हूं तुम्हारे लिए। एक्स एफ एक्स सात वैल्यूज, जीरो लेंगे जीरो, वन लेंगे वन, टू लेंगे टू, थ्री लेंगे three, minus one one, minus two two, minus three three. बात समझ में आ गई?
अब देखो ध्यान से, जीरो पर क्या है, जीरो, पहले one two three four five six, one two three four five six, one two three four five six, zero पर जीरो, वन पे वन, टू पे टू, थ्री पे थ्री, माइनस वन पे वन, माइनस टू पे टू, माइनस थ्री पर थ्री। तो ये अगर आप देखो ध्यान से बच्चों, तो ये जो बना आपका, this is V shape graph curve, ये वी शेप, ठीक है जी। ओके, होमवर्क सुन लो। Homework, f x is equals to mod x plus one का ग्राफ बना लेना, f x is equals to mod x minus one का ग्राफ बना लेना, इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछता है। F x is equals to mod x plus one, f x is equals to mod x minus one, similar तरीके से बनेगा, प्लॉट कर देना स्केल पेंसिल से, लेकिन सिमेट्रिक लेना। अगर आप सिर्फ पॉजिटिव लोगे तो सिर्फ ऐसी ग्राफ बनेगा, तो जितने नेगेटिव लोगे उतने ही पॉजिटिव ले लेना, तब वी शेप आएगी, तब मजा आएगा। गॉट इट, क्लियर है? चलें आगे बच्चों, आ जाओ। तो ये था हमारा modulus function, very easy function. आगे बात करेंगे the most important function is greatest integer function. अब जो हमारा बच्चों ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है वो क्या होता है, समझने वाली बात है, ढंग से समझना। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, देखो नाम है ग्रेटेस्ट, ठीक है जी, वो काम है बड़े और दर्शन छोटे, वही वाली कहानी हो गई। तो ये काम तो बहुत बड़े, मतलब नाम तो बहुत बड़े बड़े हैं, और लेकिन जो दर्शन है वो बड़े छोटे हैं। मैंने काम बड़े बोल दिया था कि नाम बड़े होता है, ठीक है ना। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर का काम ग्रेटेस्ट चीजें देना नहीं है, वो बताता हूं क्या है। तो यहां पर आया ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। पहली बात तो इसका जो सिंबॉलिक वर्जन है वो है ऐसे, मॉड्यूलस जो होता था वो डंडों के बीच में होता था, ग्रेटेस्ट बॉक्स के बीच में होता है। काम क्या है देखो, करके दिखाता हूं। इसके अंदर अगर कोई इंटीजर जाएगा तो आंसर इंटीजर ही होगा। देख रहे हो, इंटीजर जा रहा है तो आंसर इंटीजर ही हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर इंटीजर नहीं जाएगा तो क्या होगा, अगर इसका अगर इसके अंदर इंटीजर नहीं जाएगा तो क्या होगा, ध्यान से देखना। इसके अंदर मान लो चला गया 1.3, तो आपने कुछ नहीं करना, अपने मन के अंदर 1.3 ग्राफ पे यानी नंबर लाइन पे प्लॉट कर देना है। अब 1.3 से छोटा जो सबसे पहला इंटीजर आएगा लेफ्ट साइड, छोटा सबसे पहला इंटीजर, वो हमारा आंसर होगा, यानी 1। 1.3 से छोटा इंटीजर। अब बच्चे क्या करते हैं, उसके आसपास ढूंढते हैं, 1.9 के आसपास देखा 2, नहीं बेटा छोटा ही जाना है, तो भी क्या आएगा, 1 आएगा। ऐसे कोई बोल रहा है कि जैसे फॉर एग्जांपल माइनस टू पॉइंट वन से छोटा तो माइनस थ्री होगा, समझ रहे हो। पाई क्या होता है 3.14, तो 3 हो जाएगा। रूट थ्री क्या होता है 1.732, तो 1 हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो यानी जो भी इसके अंदर सामान जाएगा या तो वो इंटीजर हो खुद तो वो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, अगर वो इंटीजर नहीं है तो उससे पहले जो इंटीजर आ रहा है 1.9 से पहले, बाद में 2 आएगा, आसपास नहीं ढूंढना, छोटा ढूंढना है। तभी कह रहा हूं ना, नाम में ग्रेटेस्ट लिखा है, ग्रेटेस्ट नहीं छोटा ढूंढना है। 1.9 से छोटा इंटीजर वो आया 1, 0 तो 0 है, 0.1 करोगे तो 0 आएगा, 0.9 करोगे तो भी 0 आएगा। तो यानी 0 और 1 के बीच में जितना भी वैल्यू आएगी आंसर 0 देगा, 1 और 2 के बीच में जितनी वैल्यू आएगी आंसर 1 देगा। इसलिए जो इसका डोमेन क्या होता है, पहले डोमेन की बात करते हैं। डोमेन आपने देखा मैंने कुछ भी पुट कर दिया, मैंने रैशनल भी पुट कर दिया और मैंने इररैशनल भी पुट किया, लेकिन जो मेरी रेंज है वो आप देख पा रहे हो वो हमेशा एक इंटीजर आएगी। कुछ भी पुट करने पर मेरी जो रेंज है बच्चों वो क्या आएगी, हमेशा एक इंटीजर ही आएगी। तो डोमेन हो गया ये, रेंज हो गया ये, गॉट इट। इसके बाद अगर हम पढ़ाई करें इसके ग्राफ की, तो ग्राफ थोड़ा सा वियर्ड है, ठीक है, इस ग्राफ की कोई शेप नहीं है। तो वियर्ड इन द सेंस क्या है, कॉमन सेंस से बेस्ड है। 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 और 1 2 3 1 2 3। चलिए, तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको प्लॉट करूं तो भैया 0 पर तो ये 0 देगा, 1 पे 1 देगा, लेकिन अगर मैं बात करूं आ, किसकी, 1 2 3 4, 1 से लेकर अगर मैं 0 की बात करता हूं तो आंसर 0 आता है, ठीक है ना। 1 से लेकर इसकी बात करता हूं तो आंसर क्या आता है बेटा मेरा, 0 आता है। लेकिन 2 से लेकर अगर मैं 1 कुछ भी पुट करूं तो आंसर मेरा 1 आएगा, तो ये ऐसे बन गया। 3 से लेकर 2 के बीच में कुछ भी पुट करूं तो आंसर मेरा 2 आएगा। 4 से लेकर 3 के बीच में कुछ भी पुट करूं तो आंसर मेरा 3 आएगा। ऐसे चलेगा। अब ये मैं अनसर्कल क्यों कर रहा हूं, क्योंकि 2 पुट करने पर 2 ही मिलेगा, 3 पुट करने पर 3 ही मिलेगा, 4 पुट करने पर 4 ही मिलेगा। गॉट इट ना? तो इसलिए यहां पर मैंने गोला बना दिया। मैं समझ लो कि अगर 2 पुट किया तो मुझे 2 ही मिलेगा, 3 पर 3 ही मिलेगा, 4 पे 4 ही मिलेगा, और 2 से छोटा पुट किया तो मुझे 1 मिलेगा, 3 और 2 के बीच में कुछ पुट किया तो मुझे 2 मिलेगा, 4 और 3 के बीच में कुछ पुट किया तो 3 मिलेगा। इसी प्रकार यहां पर पुट किया, इन दोनों के बीच में पुट किया तो मुझे 1 मिलेगा, यहां पुट किया तो ये मिलेगा, यहां पुट किया तो ये मिलेगा। तो इस प्रकार से, तो इसको हम स्टेप फंक्शन भी कहते हैं। ऐसा लग रहा है सीढ़ियां चल रही हैं, तो इस फंक्शन का नाम स्टेप फंक्शन भी होता है। It is also known as step function. ठीक है जी, इंपॉर्टेंट है। Graph is not so important, हाँ, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल के अंदर मैंने बहुत बारी देखा है, वो बोलते हैं डिफाइन ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। तो इसकी ना एनसीईआरटी के अंदर एक डेफिनेशन भी है, उसको लर्न कर लेना, उसको प्लीज याद कर लेना, वो फॉर्मेलिटी की है, यही बातें लिखी हुई हैं। तो फंक्शन की डेफिनेशन एक स्टेटमेंट वाली, एक ऐसे वाली, डोमेन रेंज ग्राफ, 2 या 3 नंबर का क्वेश्चन आता है, बहुत बारी देखा है। या तो ये आएगा या आएगा सिंघम, सिंगनम, सिंघम। देखो तुम ही बताओ कौन सा फंक्शन है, हम तो इसको प्यार से सिंघम फंक्शन कहते हैं, एक्चुअल में क्या है, सिग्नम फंक्शन, ठीक है जी, सिंघम, ठीक है। तो सिग्नम फंक्शन क्या है, आओ बात करते हैं। आई होप आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर समझ में आ गया होगा। देखो ग्रेटेस्ट इंटीजर जो फंक्शन है वो फंक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हाँ, लेकिन वो लगता बहुत जगह है। जब आप डेरिवेटिव करोगे, जब आप इंटीग्रेशन करोगे तो ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होगा। जब आप कॉन्टिन्यूटी पढ़ोगे तो अब बात आपको ये समझना है कि इसके अंदर जो भी सामान जाएगा वो इंटीजर बन के बाहर आएगा, ठीक है ना। तो सिग्नम फंक्शन क्या है, देखो सिग्नम फंक्शन क्या है, बहुत ही सिंपल सा फंक्शन है। कह रहा है ऐसा हर कोई फंक्शन जीरो से बड़ा पुट करो तो वन दे दे, जीरो से छोटा पुट करो तो माइनस वन दे दे, जीरो पुट करो तो जीरो दे दे। ऐसे फंक्शन को कहा जाता है सिग्नम फंक्शन। जीरो से बड़ा पुट करोगे तो वन, जीरो से छोटा पुट करोगे तो माइनस वन, और जीरो पुट करने पर आ जाए जीरो, तो उस फंक्शन को कहते हैं हम लोग सिग्नम फंक्शन। तो अगर हम इसकी बच्चों डोमेन की बात की जाए तो हमारा इसका जो डोमेन होगा वो आपने देखा ना, जीरो से बड़ा कुछ भी पुट कर लो, जीरो से छोटा कुछ भी पुट कर लो, जीरो। तो वो तो खुद चिल्लाकर कह रहा है कि भैया माइनस इन्फानाइट टू इन्फानाइट कुछ भी पुट कर लो। अब बात करते हैं रेंज की। आप देख पा रहे हो रेंज में माइनस वन, जीरो और वन के अलावा और कोई आंसर नहीं आएगा। मतलब if we put five will get one. अब ये कैसे, ऐसे बहुत सारे फंक्शन है, इसके एग्जाम्पल्स बहुत सारे हैं, जिसमें से एक एग्जाम्पल ये है। अभी मैं लिख रहा हूं लेकिन समझ में नहीं आएगा, शायद कॉन्टिन्यूटी में आएगा। When x is not equals to zero and zero when x is equals to zero. तो ये सारे कुछ फंक्शन इस प्रकार के हैं जिनका आंसर हमेशा यही आएगा। जीरो से बड़ा है तो वन देगा, पांच पुट कर लो, दस पुट कर लो, पंद्रह, सौ, डेढ़ सौ, लाख, आंसर वन आएगा। जीरो पुट करने पे जीरो आएगा, जीरो से छोटा पुट करूंगा तो हमेशा माइनस वन। तो मतलब कुछ भी पुट कर लो, मेरा आउटपुट तो हमेशा यही निकलेगा ना। तो रेंज आ गई माइनस वन, जीरो और वन। अगर हम इनके ग्राफ की बात करें तो इसका जो ग्राफ होता है वो बहुत ही ईजी ग्राफ है। वो ये कह रहा है कि जी भैया जीरो पर तो मिलेगा zero if this is one and this is minus one. इससे बड़ा पुट करोगे तो you will get positive one, इससे छोटा पुट करोगे you will get negative one. तो this is the graph of signum function. तीन आखिरी के फंक्शन सुपर इंपॉर्टेंट है, मॉड्यूलस, ग्रेटर इंटीजर और सिग्नम फंक्शन, ठीक है जी। इनकी डोमेन, रेंज, डेफिनेशन, ग्राफ पता होनी चाहिए, ठीक है जी। काम भी आएगी और डायरेक्ट क्वेश्चन भी आता है पेपर में, क्लियर है। तो these are all eight types of functions. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। आओ थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी लेकर आते हैं इस बारे में कि पेपर में क्वेश्चन किस प्रकार से आता है। तो सबसे पहले तो आपको मजबूती जगानी है इसकी कि क्वेश्चन में फंक्शन देगा और फंक्शन में आपको उसका डोमेन और रेंज ढूंढ के बताना है। जैसे सिंपल से तौर पर मैं आपको आज प्रैक्टिस कराता हूं write domain and range of the following function. Easy से शुरू करके थोड़ा सा मुश्किल पे जाएंगे। जैसे पहला फंक्शन आता है F x is equals to x plus five, तो ये आपको क्वेश्चन दिया गया। दूसरा क्वेश्चन मैं आपके सामने लिख देता हूं f x is equals to one by x. तीसरा फंक्शन मैं आपके सामने लिख देता हूं f x is equals to minus mod x. इसके अंदर आपके एनसीईआरटी के भी बहुत सारे फंक्शंस मैं क्लियर कर दूंगा आज ही आपको, और बहुत सारे अपने मन से दे रहा हूं, ठीक है जी। अब धीरे धीरे इन तीनों फंक्शन को देखो और सोचो कि डोमेन क्या है और रेंज क्या है। ऑल दो आप कैलकुलेट भी कर सकते हो, लेकिन मेरी एडवाइस हमेशा ये होती है पहले तो सोचना सीखो, क्योंकि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आप कैलकुलेट नहीं करोगे, वहां पर डायरेक्ट काम करना है। तो यहां पर आज हमारा मेन जो काम होगा, जो मेन हम लोग आज जिस जो, जोन में बात कर रहे हैं वो ये है कि पहले हम लोग डोमेन रेंज कैलकुलेट करने से पहले सोचना सीखेंगे। कैलकुलेट करने के ऊपर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर एक अलग से वीडियो बना दी जाएगी। आज हमारा मेन मकसद था फंक्शन के बारे में जानना, उनकी डोमेन रेंज के बारे में जानना, उनके ग्राफ डेफिनेशन के बारे में जानना, और अब हम आ गए हैं किसी फंक्शन को देखकर उसकी डोमेन और रेंज कैसे प्राप्त की जाएगी। आपने आठ फंक्शन सीख लिए हैं, उनसे बड़ी मदद मिलेगी आपको कि इनकी डोमेन रेंज क्या होगी। जैसे पहला अगर बात की जाए तो ये एक लीनियर फंक्शन है, तो f x is equals to x plus five एक लीनियर फंक्शन है। तो बट ऑब्वियसली बात है जो इसकी डोमेन होगी बच्चों, you can put any real number, and जब ये लीनियर है तो इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन है, तो ये आएगा। तो ये अभी आपको पढ़ाया गया है, बस आपको अप्लाई करना है। अब हम बात करते हैं वन बाय एक्स। मैं कब से चिल्ला रहा हूं कि डोमेन, अभी तक आपने देखा तो हर एक चीज की डोमेन ना माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट चल रही है, लेकिन अब यहां पर ऐसा होगा कि या तो डिनोमिनेटर में जीरो बन रहा होगा या रूट में नेगेटिव, दोनों को अवॉइड करना है। अब यहां दुनिया जहान का हर एक नंबर पुट कर सकते हो सिवाय जीरो के, ठीक है जी, सिवाय जीरो के। तो डोमेन आया बच्चों हमारा सारे के सारे real number except zero. Zero को आप पुट नहीं करोगे क्योंकि अगर आपने जीरो पुट कर दिया तो प्रलय आ जाएगी, जीरो पुट कर दिया तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा, ठीक है जी। लेकिन अगर आप रेंज की बात करो बच्चों अपनी, तो range is minus infinite to infinite, कुछ भी आ सकता है, ठीक है जी, कुछ भी आ सकता है। जैसे कई बच्चे कहे सर ये तो हमेशा फ्रैक्शन में ही आएगा, क्योंकि आप अपने दिमाग में ना नेचुरल नंबर ही लेके चल रहे हो। One by two, one by three, two three four five six seven eight nine put करोगे या इंटीजर पुट करोगे तो ऑब्वियसली बात है फ्रैक्शन में रहेगा। लेकिन अगर मैं एक्स की जगह वन बाय टू पुट कर दूं तो, तो टू तो ऊपर चला जाएगा, वन बाय थ्री पुट कर दूं तो थ्री ऊपर चला जाएगा, वन पॉइंट टू पुट कर दूं तो टेन ऊपर चला जाएगा। समझ रहे हो? तो कुछ भी आ सकता है, आप कुछ भी पुट कर रहे हो तो आ भी कुछ भी सकता है। रियल पर सोचना है, ना कि नेचुरल या इंटीजर पर। Got it? चलिए, तो ये थोड़ा सा थॉट प्रोसेस बनाना पड़ेगा, ये वन डे प्रोसेस नहीं है बच्चों। तो जो पार्ट अब मैंने शुरू किया है इसको आप दो तीन बारी देख लेना, एक आध बारी खुद से करना, खुद अपने आप को फंक्शन देना, तब जाके बात बनेगी। ये वन टाइम प्रोसेस नहीं है, इट विल टेक, ये ग्रेजुअली बनेगा, धीरे धीरे आपको समझ में आएगा, ठीक है ना, धीरे धीरे आप इसमें प्रो हो जाओगे। अब जैसे डोमेन, और वैसे भी अगर आप मेरे सामने होते तो मैं आपसे क्विज कराता, पूछता बताओ बच्चों आप लोग बताओ। अब आप मेरे सामने नहीं हो तो आपको खुद से क्विज करना है। तो रेंज क्या है, डोमेन क्या है, ये बताना है। मॉड्यूलस फंक्शन है तो आप कुछ भी पुट कर सकते हो, बताया था माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट। रेंज क्या आएगी, देखो मोड से बाहर आकर तो सारे के सारे क्या हैं, पॉजिटिव। अब मैंने बताया था ना, हमें अपने जीवन में एक बारी मॉड्यूलस फंक्शन के अंदर जरूर जाना चाहिए। हम लोग इतने नेगेटिव लोग हैं, इतने नेगेटिव लोग हैं कि हम एक बारी मॉड्यूलस फंक्शन के अंदर जाना चाहिए कि ताकि बाहर आए तो पॉजिटिव। लेकिन ऐसे मॉड्यूलस फंक्शन के अंदर जाने से क्या फायदा कि जब बाहर आए तो हमारी सराउंडिंग में नेगेटिव ही नेगेटिव लोग हैं, तो वो हमको फिर क्या कर देंगे, नेगेटिव कर देंगे। मतलब मैं क्या बात कर रहा हूं, ठीक है ना। तो मॉड्यूलस, मॉड्यूलस के अंदर नेगेटिव से बाहर तो पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन बाहर शनिचर बैठा है, बाहर नेगेटिव बैठा है, वो आपको पॉजिटिव नहीं होने देगा। तो कुछ भी पुट कर लो, मोड तो उसको पॉजिटिव कर देगा लेकिन बाहर नेगेटिव है। तो यानी इसका आंसर आया माइनस इन्फानाइट से जीरो, यानी ऑल नेगेटिव रियल नंबर्स। ये आंसर कभी भी पॉजिटिव आएगा ही नहीं। तो यहां थोड़ा सा आपको आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा, क्लियर? धीरे धीरे आएगा, आ जाएगा, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। और देखते हैं, अब जैसे हमारे पास चौथा फंक्शन आया f x is equals to mod x minus one, पांचवा फंक्शन आया एक्स प्लस फाइव, और छठा फंक्शन आया nine minus x square, most important है। तो ये तीन फंक्शन आपके सामने आए, ठीक है जी। अब देखो इस प्रकार सोचना है, बताओ जी इसका डोमेन क्या होगा, फटाफट से बता दो इसका डोमेन क्या होगा। इसका डोमेन यानी अंडर रूट के अंदर नेगेटिव नहीं होना चाहिए। अगर मैंने यहां पर वन से वन डाल दूंगा तो जीरो आ जाएगा, वो चलेगा। वन से छोटा नंबर डाल दो दिक्कत आ जाएगी। यानी मैं कह रहा हूं x माइनस वन जो होगा वो जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो आप इसको सॉल्व भी तो कर सकते हो। x जो हो गया वो वन से बड़ा हो गया ना, तो यानी x यानी डोमेन, तुम्हारा आंसर आ गया वन से इन्फानाइट। कॉमन सेंस भी है ना, अगर मैंने यहां पर वन से छोटा, यानी अगर मैंने यहां पर पॉइंट नाइन भी पुट कर दिया तो पॉइंट नाइन माइनस वन नेगेटिव हो जाएगा और वो अंडर रूट के अंदर नेगेटिव अलाउड नहीं है, ठीक है जी। और जो हमारा रेंज है, जो हमारी रेंज है वो होती है बच्चों जीरो से इन्फानाइट, क्योंकि ये पॉजिटिव देगा, रूट कभी भी नेगेटिव आउटकम नहीं देता तो पॉजिटिव देता है। तो अंडर रूट वाले जो फंक्शन होते हैं वो हमेशा पॉजिटिव आउटकम देंगे। तो ये आया जीरो से इन्फिनिटी, ठीक है जी। इसी प्रकार बेटा ये सॉल्व करो फटाफट से। X प्लस फाइव, आपको पता है ना x plus five greater than equals to zero होना चाहिए।
ठीक है जी, क्योंकि ये पॉजिटिव जीरो आ सकता है लेकिन जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो क्या होगा बेटा, माइनस फाइव से बड़ा होगा, तो यानी माइनस फाइव से बड़ी कोई भी वैल्यू पुट कर दो, माइनस फाइव से छोटी यानी माइनस छः पुट करोगे तो दिक्कत आ जाएगी। तो ये आया बेटा, माइनस फाइव भी डाल सकते हैं क्योंकि इक्वल्स टू का साइन है, वहां चेक कर लो। तो माइनस फाइव से इन्फाइनाइट, और जो रेंज है वो तो अभी आपको बताई मैंने बेटा, वो क्या होगी, जीरो से इन्फिनिटी। गॉट इट? वो क्या होगी, जीरो से इन्फिनिटी। इसी प्रकार नाइन माइनस एक्स स्क्वायर, तो हम क्या करेंगे, नाइन माइनस एक्स स्क्वायर को greater than equal zero put कर देंगे। Three plus x, three minus x, दो फंक्शन हो गए ना बेटा, तो या तो थ्री प्लस एक्स जीरो से बड़ा होगा या थ्री माइनस एक्स, तो x is greater than equals to minus three, x is less than equals to three, तो माइनस तीन से बड़ा और तीन से छोटा। आओ चेक करेंगे, डोमेन आई माइनस तीन से लेकर तीन के बीच में, माइनस तीन से बड़ा यानी माइनस तीन से छोटा अगर आप पुट करो, माइनस फोर डालो तो माइनस में आ जाएगा आंसर नाइन माइनस सोलह, और तीन से बड़ा मतलब थ्री पॉइंट वन भी डाल लो तो भी थ्री पॉइंट वन का स्क्वायर तो नाइन के स्क्वायर नाइन से तो बड़ा ही होता है ना, तो भी क्या आ जाएगा नेगेटिव। तो ये भी एक फुल प्रूफ प्लान है, ऐसी बात नहीं है। अंडर रूट के अंदर जो भी है उसको greater than equals to zero put कर लो, काम हो जाएगा आपका, ठीक है जी। और रेंज की बात रही वो तो कॉमन सेंस से आई जाती है, हमेशा पॉजिटिव नंबर, लेकिन ये कभी भी तीन से ज्यादा नहीं दे पाएगा। देखो नाइन में से अगर आप जीरो माइनस करोगे तो वो रूट नाइन देगा यानी तीन देगा, लेकिन नाइन में से आप एनीथिंग माइनस कर लो, कोई भी चीज माइनस कर लो, तो वो आंसर तीन से क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। नाइन में से आप कुछ भी माइनस करोगे और अंडर रूट में है तो वो तीन से छोटा आएगा। नाइन का रूट तीन होता है, नाइन में से हल्का सा भी कुछ माइनस करोगे, हल्का सा भी, ये पॉजिटिव क्वांटिटी है, कुछ भी माइनस होगी तो वो तीन से छोटी हो जाएगी, तो जो रूट आएगा वो तीन से छोटा आएगा। तो यानी तीन आ सकता है या तीन से छोटा होगा। जीरो आ सकता है क्योंकि अगर मैंने तीन पुट कर दिया तो जीरो आ सकता है, तो यानी जीरो आ सकता है, मैक्सिमम तीन आ सकता है या तीन से छोटा रहेगा। तो कह सकते हैं जीरो से लेकर तीन तक हमारा आंसर हो गया। इमेजिन, गॉट इट, समझ में आई बात? आओ और देखते हैं फंक्शन, फंक्शन नंबर सेवन देखेंगे। यही चीज अगर डिनोमिनेटर में चली जाती है, ठीक है जी, तो क्या होगा? और देखो ये मेरे दिल के बड़ा करीब फंक्शन, ठीक है जी, इस फंक्शन की सिर्फ आपको क्या बतानी है, एक्स स्क्वायर प्लस टू, इसकी सिर्फ और सिर्फ आपको रेंज बतानी है। डोमेन दी हुई है आपको, डोमेन इज माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट, ठीक है जी। अच्छा ये आ गया, बताओ इन तीनों का, ऐसे और भी फंक्शंस करेंगे अभी। ये जो एट्थ वाला है बड़ा इंपॉर्टेंट है। चलो पहले हम बात करते हैं सेवंथ की। तो अगर हम इसकी डोमेन की बात करें बच्चों, डोमेन और रेंज की, तो यहां पर भी वही है, x माइनस सिक्स जो होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा। अब इक्वल्स टू जीरो भी नहीं हो सकता। प्रीवियस क्वेश्चन में हम ग्रेटर देन इक्वल्स टू लिख रहे थे, यहाँ इक्वल्स टू नहीं हो सकता, क्यों? डिनोमिनेटर जीरो बन जाएगा। तो x is greater than six आया, तो छह से बड़ा, तो यहाँ आया छह से इन्फानाइट। पहले क्लोज ब्रैकेट लग रहा था, यहाँ ओपन लग गया, क्योंकि अगर हमने छह पुट कर दिया तो भी प्रलय आ जाएगी। और ये पॉजिटिव फंक्शन होता है हमेशा, तो आंसर आया बेटा जीरो से इंफिनिटी। क्या आया? जीरो से इंफिनिटी। Got it. अब इस फंक्शन की बात करो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे एनसीईआरटी के क्वेश्चन है। तो मैं एनसीईआरटी के क्वेश्चन चिपका कर नहीं लाया, लेकिन यहां पर लाया हूं। तो मैं सारे एनसीईआरटी, ये भी एनसीईआरटी का है, तो मैं एनसीईआरटी के क्वेश्चन लगभग आपको करा रहा हूं, ठीक है जी। कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपको एनसीईआरटी के 2.3 और मिसलेनियस का सॉल्यूशन चाहिए तो मैं वो भी बना दूंगा, ठीक है जी। वैसे मैं आज फोकस कर रहा हूं कॉन्सेप्ट पर, ना कि क्वेश्चंस पर, ठीक है जी। मेरा प्रोटोकॉल आज जो मेरा जोन है वो क्वेश्चंस को क्रैक कराना नहीं है, वो है कॉन्सेप्ट। क्वेश्चन खुद में खुद हो जाएंगे। तो देखो, अगर डोमेन की बात की जाए तो एक्स स्क्वायर अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर आया, ठीक है जी। तो यहां पर तो आप कुछ भी पुट कर सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन रेंज की बात करोगे तो कॉमन सेंस लगाना, ऊपर जो भी होगा नीचे उससे एक बड़ा होगा, ठीक है जी। तो it is in form of n upon में one plus n which is always less than one. ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, ऊपर जो भी क्वांटिटी होगी नीचे उससे एक बड़ा होगा, तो इसको हम प्रॉपर फ्रैक्शन कहते हैं, एन अपॉन में वन प्लस एन। तो ये हमेशा वन से छोटा होगा, देयरफॉर जो हमारी रेंज होगी वो जीरो तो आ सकती है, लेकिन वन से क्या होगी, छोटी। वन भी कभी भी नहीं आएगी, वन से हमेशा क्या होगी, छोटी, ठीक है। अब इसकी बात करो, डोमेन दिया हुआ है आपको माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट, तो माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट आपको दिया हुआ है, कुछ भी पुट कर लो। अच्छा, ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, कभी भी माइनस में नहीं आएगी, और इसमें क्या जुड़ा हुआ है, टू, तो टू में या तो कुछ जुड़ेगा नहीं अगर जीरो है, कुछ जुड़ेगा तो टू से बड़ा ही देगा। तो इसका आंसर आ सकता है दो तो आएगा, लेकिन हमेशा उससे बड़ा ही होगा, दो से छोटा कभी भी आंसर इसका नहीं आएगा। चेक कर सकते हो ना, अगर आपने एक्स की जगह जीरो डाला तो टू आया, उसके अलावा कुछ भी डाला तो टू में ऐड ही होगा ना, तो टू से तो बड़ी वैल्यू आएगी। तो ये कॉमन सेंस बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, ठीक है जी। एक लास्ट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, टेंथ क्वेश्चन, वो इस प्रकार का क्वेश्चन आता है। मान लो ऊपर दिया हुआ है x square plus seven x plus two और नीचे दिया हुआ है x square plus three x plus two, ये दिया हुआ है, ठीक है ना। आपको पूछेंगे इसकी डोमेन पूछते हैं, रेंज पूछते ही नहीं है, चेक कर लेना, कहीं पर भी इसकी रेंज नहीं पूछी होगी। तो यहाँ पे डोमेन पूछते हैं, डोमेन में कुछ नहीं करना, देखो डिनोमिनेटर में जीरो नहीं बनना चाहिए, तो रफ में जाओ, डिनोमिनेटर को जीरो पुट कर दो, ये स्प्लिट हो गया x प्लस वन और x प्लस टू, स्प्लिट करना आता ही है सबको। X की वैल्यू माइनस वन माइनस टू आ गए, यानी अगर मैं x की जगह माइनस वन या माइनस टू डालूंगा तो मेरा डिनोमिनेटर जीरो बन जाएगा और वो हो नहीं सकता। तो डोमेन में सारे के सारे रियल नंबर हम डाल सकते हैं except minus one and minus two. तो यानी इसका आंसर होता है any real number except minus one and minus two. Got it, clear है? I rest my case. तो ये था बेटा हमारा फंक्शन टॉपिक। आई होप आपको समझ में आया होगा, दिल से पढ़ाया गया टॉपिक है आज ये मेरा, और इसकी प्रैक्टिस करो। मैं फिर आपसे वो बात कहता हूँ कि अगर आपको इसके 2.3 और मिसलेनियस के सॉल्यूशन चाहिए ईच एंड एवरी क्वेश्चन के, तो वो भी दे दूंगा, ठीक है जी। तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे बात करें कि सर वो वाला भी दे दो, तो अगर अच्छे कमेंट्स आए तो मैं बताऊंगा, वरना मेरा आज का मेन ज्ञान था कॉन्सेप्ट के ऊपर, क्योंकि सॉल्यूशन तो आपको हर जगह मिल ही जाते हैं, कॉन्सेप्ट हर जगह इस तरीके का नहीं मिलता, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है जी। मैं गलत भी हो सकता हूँ। तो ये वाला आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है फंक्शंस। ये चैप्टर मेरी तरफ से ख़त्म हो गया है। अगला चैप्टर कौन सा करना है ये भी आप कमेंट सेक्शन में बता दो कि वेदर इट इज़ ट्रिग्नोमेट्री और इट इज़ लीनियर इनइक्वालिटीज, ठीक है जी। ये दोनों में से या कॉम्प्लेक्स नंबर, इन तीनों में से कौन सा चैप्टर करना है कमेंट बिलो, ठीक है जी। मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, till then take care, bye bye, have a nice day.